Hello everyone, welcome to learningbook. Learningbook पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम 25 September और 26 September 2020 से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अपने क्वेश्चन के डिस्कशन की शुरुआत की जाए उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि Learningbook चैनल को अधिक से अधिक शेयर करके हमें अपना सपोर्ट दें, और जो नए व्यूअर्स चैनल से आज पहली बार जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी नई वीडियोस चैनल पे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, वह कौन सी कंपनी है जिसने नया संसद भवन बनाने का ठेका 861 करोड़ रुपए की बोली लगाकर हासिल किया है? 861 करोड़ रुपए की बोली लगाकर नए संसद भवन को बनाने का ठेका हासिल किया है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। भारत में जो मौजूदा समय में संसद भवन है ये 1911 में जब ब्रिटिश राज में भारत की राजधानी दिल्ली बनाई गई उसी समय इसकी शुरुआत हुई थी बनने की, और 1927 में ये बनके तैयार हुआ था। और प्रेजेंट संसद भवन में समय के साथ कई कमियां नज़र आने लगी हैं, जैसे इसमें मंत्री लोगों के बैठने के लिए तो चैम्बर है अलग से, लेकिन सांसदों के बैठने के लिए कोई अलग से चैम्बर नहीं है संसद भवन में। साथ ही साथ जो इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई है उसमें कई सारे कमियां नज़र आई हैं इंजीनियर्स को, और इसी सब के मद्देनज़र एक नया संसद भवन बनाने के लिए बिड जारी की गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, और इस बिड में 861 करोड़ रुपए की बोली लगाकर टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने इसको हासिल किया है नए संसद भवन बनाने के ठेके को। भारत में जो संसद भवन है इस ये दो हैं, एक तो लोकसभा जिसे हम लोअर हाउस बोलते हैं और इसमें जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि पहुंचते हैं। दूसरा है राज्यसभा जिसे हम अपर हाउस बोलते हैं। अपर हाउस में जो जनता प्रतिनिधि चुनती है उनके माध्यम से, मतलब कि इसमें अप्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि पहुंचते हैं। तो लोअर हाउस लोकसभा और अपर हाउस को राज्यसभा बोलते हैं। जो मौजूदा संसद भवन है ये अनुमानतः एक साल में बनके तैयार हो जाएगा। और अब हम कुछ और जो अलग-अलग देश हैं वहाँ पे संसद का नाम क्या है, पार्लियामेंट का नाम क्या है, उसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये कई सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भारत के लोअर हाउस का नाम लोकसभा और अपर हाउस का नाम राज्यसभा है। ब्रिटेन के लोअर हाउस का नाम हाउस ऑफ कॉमन्स है, जबकि अपर हाउस का नाम हाउस ऑफ लॉर्ड्स है। यूएसए के अपर हाउस का नाम सीनेट है और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ये लोअर हाउस का नाम है यूएसए के। रशिया के अपर हाउस का नाम फेडरल काउंसिल है, जबकि स्टेट ड्यूमा ये नाम है लोअर हाउस का रशिया के। पाकिस्तान के अपर हाउस का ना, नाम सेम वही है जो कि यूएसए के है, यानी कि सीनेट नाम है पाकिस्तान के अपर हाउस का, जबकि लोअर हाउस का नाम नेशनल असेंबली है।
ये कुछ लोअर और अपर हाउस के नाम थे जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं पहले किन्हीं ना किन्हीं एग्जामों में। तो ऑप्शन ए पहले क्वेश्चन का आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के छात्रों के लिए प्रगति और सक्षम छात्रवृत्ति योजना के तहत छात्रवृत्ति राशि पाँच हज़ार से बढ़ाकर कितने हज़ार रुपए प्रतिवर्ष कर दी है? केंद्र सरकार द्वारा सक्षम छात्रवृत्ति योजना के तहत जो छात्रवृत्ति की राशि प्रदान की जाती थी जम्मू कश्मीर के छात्रों को, ये पहले पाँच हज़ार थी, लेकिन अभी केंद्र सरकार ने इसे बढ़ा के दस गुना इसको बढ़ाते हुए पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष कर दिया है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के, इन्होंने अभी हाल ही में एक जम्मू कश्मीर के जितने भी लोग हैं, जितने भी वहाँ का पॉपुलेशन है, प्रत्येक व्यक्ति के लिए जम्मू कश्मीर के एक स्वास्थ्य बीमा योजना लॉन्च किया है मनोज सिन्हा वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने। जम्मू कश्मीर भारत का यूनियन टेरिटरी विथ लेजिस्लेटिव है, जहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक द्वारा किसको भारत के लिए नया कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? भारत के लिए नया कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया गया है टेको कोनिशी को। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। एशियाई डेवलपमेंट बैंक ये प्रत्येक देश में अपना एक डायरेक्टर रखता है जो कि जो भी प्रोजेक्ट वर्क हैं एशियन डेवलप एशियाई डेवलपमेंट बैंक के प्रत्येक देशों में एशिया के, उन पे ये नज़र रखने का काम करता है। यानी जैसे आपने किसी प्रोजेक्ट के लिए एशियाई डेवलपमेंट बैंक से लोन लिया तो आपने जिस प्रोजेक्ट के लिए उस लोन को लिया है एशियाई डेवलपमेंट बैंक से, सेम वही प्रोजेक्ट उस पैसे पे उस पैसे से किया जाए। इसी के लिए एक प्रत्येक देश में एक डायरेक्टर नियुक्त करता है एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक। और टोको कोनिशी को भारत का नया कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया है एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने। एशियाई डेवलपमेंट बैंक के जो भारत है ये चौथा सबसे बड़ा शेयर धारक है एशियाई डेवलपमेंट बैंक का। सबसे बड़ा शेयर धारक एशियाई डेवलपमेंट बैंक का, एशियन डेवलपमेंट बैंक का जापान है, फिर यूएस है और तीसरे नंबर पे चाइना और चौथे नंबर पे सबसे ज़्यादा बड़ा शेयर धारक एशियाई डेवलपमेंट बैंक का इंडिया है। जापान, यूएस और फिर चाइना के बाद इंडिया चौथा सबसे बड़ा शेयर धारक है एशियन डेवलपमेंट बैंक का। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में स्थित है और मासात्सुगु अस्कावा इसके चेयरमैन हैं। हाल ही में भारत के जो चीफ, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं और एक इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं भारत में और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। तो भारत के इलेक्शन कमिश्नर अशोक लवासा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और उन्होंने vice president of Asian Development Bank के पद को ग्रहण किया है। यानी कि vice president Asian Development Bank के अशोक लवासा हैं, जो कि भारत के पूर्व इलेक्शन कमिश्नर थे। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत को 1.5 बिलियन यूएस डॉलर का लोन दिया है कोविड 19 से फाइट के लिए। यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने सभी लोगों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन देने की योजना जारी की है? अपने देश के प्रत्येक जनता को मुफ्त कोरोना वैक्सीन देगा अमेरिका। अमेरिका ने ऐसी एक योजना जारी कर दी है अपने देश के लिए। हालांकि अभी अमेरिका की जो वैक्सीन है वो अपने ट्रायल स्टेज के लास्ट फेज में है, यानी अभी वो पूरी तरीके से ना ट्रायल स्टेज उसने पास नहीं किया है, लेकिन ऐसी उम्मीद है कि वो अपना लास्ट फेज पास करने के बाद उसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाएगी। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो पूरे विश्व में रशिया पहली ऐसी कंट्री है जिसने अपने देश में वैक्सीनेशन का कार्य शुरू कर दिया है। हालांकि जो रशिया की वैक्सीन है जिसका नाम है स्पुतनिक वी, ये अगस्त में जारी की गई थी, लेकिन इसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता नहीं दी गई है। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि स्पुतनिक वी जो कि रशिया की कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, ये जो वैक्सीनेशन का एक प्रोसेस होता है, सॉरी वैक्सीन फॉर्मेशन का एक प्रोसेस होता है, उसको जब पूरी तरीके से कोई भी कंट्री वैक्सीन बनाती है तो ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा एक नियम बनाया गया है कि इस इस प्रोसेस से इसको गुजरना चाहिए ताकि सारे सुरक्षा मानकों पे वैक्सीन खरी उतरे। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि रशिया की वैक्सीन स्पुतनिक वी ये डब्ल्यू एच ओ द्वारा बनाए गए सारे मानकों पर खरी नहीं उतरती है क्योंकि इसने काफ़ी कम ट्रायल किया है और ये स्वास्थ्य के लिए खतरा बन सकती है, इसलिए डब्ल्यू एच ओ ने रशिया की वैक्सीन स्पुतनिक वी को मान्यता नहीं दी है। उसके बाद भी रशिया द्वारा अपने वहाँ की जनता को, रशिया के रशियन जनता को ये वैक्सीन लगाई जा रही है और अगस्त से ही इस पे काम शुरू कर दिया गया है वैक्सीनेशन का। तो रशिया पहला ऐसा देश है जो अपने देशवासियों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन का कार्य शुरू कर दिया है अपने देशवासियों के लिए। और भारत के स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन सिंह ने अभी कुछ हाल ही में एक घोषणा की कि भारत जुलाई 2021 तक 20 से 25 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन ख़त्म कर चुका होगा। यानी कि भारत की जो पॉपुलेशन है होगी जुलाई 2021 तक, उसका 20 से 25 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन कर चुका होगा भारत। इसमें वो स्पुतनिक वी को भी शामिल कर रहा है, साथ ही साथ जो जॉनसन एंड जॉनसन्स काफ़ी करीब है वैक्सीन बनाने के, उसके भी वैक्सीन को शामिल कर रहा है। और भारत में भी ऐसी उम्मीद की जा रही है कि दिसंबर लास्ट या 15 September तक भारत खुद की अपनी वैक्सीन तैयार कर लेगा। तो इन सारी इसमें वैक्सीन की चर्चा हर्षवर्धन सिंह द्वारा नहीं की गई है कि कौन सी वैक्सीन से भारत 20 से 25 करोड़ लोगों को वैक्सीनाइज कर देगा अपने वहाँ के जुलाई 2021 तक। लेकिन उन्होंने ये बात एक पत्रकार सम्मेलन में कही कि भारत को, भारत की पब्लिक से 20 से 25 करोड़ लोगों को जुलाई 2021 तक वैक्सीन वैक्सीन लगाया जा चुका रहेगा जुलाई 2021 तक, ऐसा उन्होंने एक पत्रकार सम्मेलन में कहा था। और मुफ्त वैक्सीन कोरोना के लिए देने की योजना बनाई है अमेरिका ने। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में किस देश ने प्रथम स्थान हासिल किया? फीफा की तरफ से जारी ताज़ा रैंकिंग में फर्स्ट रैंक पे है बेल्जियम, सेकंड पे है फ्रांस और थर्ड रैंक पे है ब्राज़ील। और भारत के रैंक की अगर बात करें तो भारत इसमें 109वीं रैंक पे है, जो लेटेस्ट रैंकिंग जारी की गई है फीफा की। और फीफा वर्ल्ड कप इसके पहले जो हुआ था, फीफा वर्ल्ड कप फुटबॉल का सबसे प्रतिष्ठित वर्ल्ड कप है और ये 2018 में खेला गया था। प्रत्येक चार वर्ष में इसे खेला जाता है। 2018 में ये रशिया में खेला गया था और नेक्स्ट 2022 में फीफा वर्ल्ड कप कतर में खेला जाएगा। रशिया में जो फीफा वर्ल्ड कप 2018 में हुआ था, इसमें फ्रांस और क्रोएशिया फाइनल में पहुंचे थे। फ्रांस ने 2018 का फीफा वर्ल्ड कप जीता था और क्रोएशिया उपविजेता रहा था। और फ्रांस की रैंकिंग दूसरे पे है, जबकि बेल्जियम पहले स्थान पे है और ब्राज़ील तीसरे स्थान पे है। भारत की 109वां, भारत का रैंक जो है फीफा वर्ल्ड कप रैंकिंग में 109वीं है। और ब्राज़ील ऐसा देश है जिसने सबसे ज़्यादा बार फीफा वर्ल्ड कप को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के ताज़ा वार्षिक ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में भारत की क्या रैंक है? ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स यानी कि मानव पूंजी सूचकांक 2020 अभी हाल ही में जारी किया गया। इसे जारी करने वाली संस्था होती है प्रत्येक वर्ष वर्ल्ड बैंक। विश्व बैंक द्वारा प्रत्येक वर्ष मानव पूंजी सूचकांक ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स को जारी किया जाता है। इस वर्ष जो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स जारी किया गया, इसमें कुल 174 देशों को शामिल किया गया और जो डेटा लिए गए हैं वो मार्च 2020 तक के लिए गए हैं।
ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में एक, इन 174 देशों के हेल्थ और एजुकेशन संबंधित आंकड़ों को शामिल किया गया और फिर एक रैंकिंग निकाली गई। इसमें 174 देशों में भारत की जो रैंकिंग है वो 116 रैंक है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा और ये रैंकिंग काफ़ी ख़राब रैंकिंग मानी जाएगी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की भारत के लिए। और अगर हम फर्स्ट रैंक की बात करें तो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स मानव पूंजी सूचकांक में सिंगापुर पहले स्थान पे, हांगकांग दूसरे स्थान पे और जापान तीसरे स्थान पे है। ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स का जो पिछली रैंकिंग जारी की गई थी उसमें कुल एक सौ सत्तावन देश लिए गए थे और उस समय भारत की रैंकिंग 115 थी, जबकि इस वर्ष 174 देश लिए गए और भारत की रैंकिंग 116 हो गई है। जो ये रैंकिंग जारी की जाती है इसमें किस देश ने हेल्थ और एजुकेशन पे सबसे अच्छा काम किया है उसी के लिए ये रैंकिंग जारी की जाती है ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स। और भारत की रैंकिंग 116 है इस वर्ष की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य कैबिनेट ने दुर्घटना पीड़ितों के लिए बाला साहब ठाकरे राज्य दुर्घटना बीमा योजना को मंजूरी दी है? देखिए नाम से ही पता चल रहा है बाला साहब ठाकरे राज्य दुर्घटना बीमा योजना ये महाराष्ट्र सरकार की है। इस योजना के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति का जो महाराष्ट्र का रहने वाला है उसका अगर दुर्घटना होता है तो शुरुआती बहत्तर घंटे में जो भी खर्च आता है दुर्घटना के बाद, दुर्घटना के बाद शुरुआती बहत्तर घंटे यानी कि तीन दिनों तक जो भी खर्च आएगा उसमें से तीस हज़ार रुपये महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिया जाएगा। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश भैया टोपे ने इसकी घोषणा की। और अभी कुछ दिन पहले ही महाराष्ट्र ने एक डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया और डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने गूगल के साथ समझौता किया है। और एक निर्माण श्री कार्यक्रम को भी लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। हालांकि निर्माण श्री कार्यक्रम ये पैन इंडिया कार्यक्रम होगा, प्रत्येक राज्य में इसको चलाया जाएगा, लेकिन जो इसका पायलट प्रोजेक्ट है यानी कि जो शुरुआती प्रोजेक्ट है ये लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र और उड़ीसा में पहली बार, पहली बार में, और फिर धीरे धीरे करके ये सारे स्टेट में इंडिया के चलाया जाएगा। निर्माण श्री कार्यक्रम, निर्माण श्री नाम से जो योजना है इसको यूरोपियन यूनियन का समर्थन प्राप्त है और इसमें हाउसिंग सेक्टर यानी कि जो गृह निर्माण का कार्य होता है इसमें महिलाओं को स्किलफुल बनाने का काम किया जाएगा। यानी कि जो मिस्त्री का काम होता है, मैकेनिक का काम होता है, इलेक्ट्रीशियन का काम होता है और जो प्लम्बरिंग का काम होता है, जो आपके दरवाजे बनाते हैं इन लोगों का काम होता है, इन सारे लोगों के कामों के लिए महिलाओं को भी प्रशिक्षित किया जाएगा। और इसके लिए यूरोपियन यूनियन ने ही निर्माण श्री नाम से एक प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है और इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है सबसे पहले ओडिशा और महाराष्ट्र में। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा कि सड़क बीमा दुर्घटना के लिए बाला साहब ठाकरे सड़क दुर्घटना बीमा योजना को मंजूरी दी है महाराष्ट्र सरकार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक स्पंदन किस राज्य द्वारा शुरू की गई ऋण वितरण योजना है? आर्थिक स्पंदन ये ऋण वितरण योजना है कर्नाटका सरकार की और इसके अंतर्गत कुल उनतालीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए के ऋण चुकाने के लिए, ऋण देने के लिए इतने उनतालीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए को सरकार द्वारा प्रदान किया गया है बैंकों को। इसमें से पंद्रह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए कृषि को प्रदान किए जाएंगे ऋण के रूप में तथा चौबीस हज़ार करोड़ रुपए गैर कृषि कामों के लिए प्रदान किए जाएंगे। इस योजना के तहत कृषि सहकारी समितियों को बहुसेवा केंद्र के रूप में स्थापित किया जाएगा। और अभी कुछ समय पहले ही बुनकर सम्मान योजना को भी लॉन्च किया था कर्नाटका सरकार ने। कर्नाटका के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम बी एस येदियुरप्पा है, ये भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री हैं। एक बात और देख लेते हैं ऊपर महाराष्ट्र बाला साहब ठाकरे सड़क दुर्घटना बीमा योजना में, इसमें हम बात करते हैं वहाँ के गवर्नमेंट की। सीएम हैं महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र में कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी अलायंस की, इन तीनों पार्टियों की अलायंस गवर्नमेंट है, यानी कि साझा सरकार है। किसकी किसकी? कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी की। और जो डेप्यूटी सीएम है महाराष्ट्र के, उनका नाम है अजीत पवार और ये एनसीपी के हैं। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उस कंपनी का नाम बताइए जिसने दिल्ली में कुशल मजदूरों के लिए अपना घर ड्रीम्स योजना शुरू की है। अपना घर ड्रीम्स योजना की शुरुआत की है आईसीआईसीआई होम फाइनेंस कंपनी ने। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। इस योजना के अंतर्गत जो भी कुशल कारीगर है, किसी भी क्षेत्र में स्किलफुल है, उसके लिए उसको हाउस लोन प्रदान करेगी आईसीआईसीआई होम फाइनेंस कंपनी। और ये हाउस लोन दो लाख पचास हज़ार तक का मैक्सिमम लोन प्रदान किया जाएगा बीस सालों के लिए। इसके लिए जो नियम बनाया गया है आईसीआईसीआई होम फाइनेंस कंपनी के द्वारा कि कोई भी व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में स्किलफुल हो, उसको कार्यकुशलता हो किसी भी क्षेत्र में, तो उसको ये लोन प्रदान किया जाता है। कार्यकुशलता के लिए उन्होंने ये नियम बनाया है कि कोई एक ही क्षेत्र में कोई व्यक्ति लगभग 20 सालों से काम कर रहा हो तो उसे अपने गृह निर्माण के लिए ढाई लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा आईसीआईसीआई होम फाइनेंस कंपनी के द्वारा। इसके अंतर्गत बार्बर शॉप और जो बढ़ई का काम करते हैं, जो राजगीर मिस्त्री होते हैं, जो मोची होते हैं, जो लेदर का काम करते हैं, कोई छोटा लेबर या फिर बड़ा वर्कर जो किसी भी काम में स्किलफुल है, यानी कि उसके अंदर कौशल है किसी भी काम को करने का, बाल काटना अपने आप में एक कौशल का काम है, तो उनको भी ढाई लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा, house loan ICICI home finance company के द्वारा। राजमिस्त्री जो कि गृह निर्माण कार्य करते हैं, उनको खुद के गृह निर्माण के लिए लगभग ढाई लाख का लोन प्रदान किया जाएगा। इसी तरीके से किसी भी क्षेत्र के स्किलफुल इंसानों के लिए, व्यक्तियों के लिए अपना घर ड्रीम्स योजना की शुरुआत की है ICICI home finance company. Option D इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल साक्षरता सेवा चैट बॉट के लिए किस कंपनी ने कॉमन सर्विस सेंटर के साथ साझेदारी की है? डिजिटल लिटरेसी सर्विस को सशक्त बनाने के उद्देश्य से व्हाट्सएप ने एक चैट बॉट को लॉन्च किया है और इसके लिए उसने CSC कॉमन सर्विस सेंटर के साथ भागीदारी की है। तो व्हाट्सएप ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इस साझेदारी का उद्देश्य है ई गवर्नेंस, शिक्षा, हेल्थ, टेलीमेडिसिन, इंटरटेनमेंट के क्षेत्र में प्रभासी वीडियो और ऑडियो का डेटा प्रोवाइड कराना उन सभी के लिए जो इस क्षेत्र में अपने कैरियर को बनाना चाहते हैं। इसके लिए उन कैरियर बनाने वाले व्यक्तियों को सीएससी के आधिकारिक व्हाट्सएप अकाउंट पर four times nine one eight nine three two one पर नमस्ते लिखकर सेंड करना होगा। इसके बाद से आपने, आपके पास एक ऑप्शन का पूरा उस चैट बॉट के द्वारा एक ऑप्शन से पूरा पूरा जो भी स्कीम इस कॉमन सर्विस सेंटर के जरिए व्हाट्सएप प्रोवाइड करा रहा है उसका पूरा आपके पास एक लिस्ट आ जाएगा और फिर आप इस अपने चैट को आगे बढ़ा सकते हैं। फिर आपके लिए जैसे आपने टेलीमेडिसिन से संबंधित कोर्स के लिए ऑप्शन को चुना तो आपको टेलीमेडिसिन से कोर्स के लिए डिजिटल सेवा के द्वारा पूरी की पूरी वीडियोस और ऑडियोस प्रदान कर दी जाएंगी व्हाट्सएप के चैट बॉट द्वारा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके लिए जो व्हाट्सएप के अकाउंट पे नमस्ते लिख के भेजना है और वो नंबर व्हाट्सएप ने जारी किया है, वो नंबर है four times nine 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 nine, यानी कि चार बार नौ, फिर one eight nine three two one. इस पे नमस्ते लिख के भेजने के बाद आपको आगे के क्या करना होगा इससे संबंधित सारी जानकारियाँ प्रदान कर दी जाएंगी व्हाट्सएप के चैटबॉट द्वारा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय ने किस संस्थान के साथ संयुक्त रूप से एरोसॉल वायु गुणवत्ता, जलवायु परिवर्तन और जल संसाधन और आजीविका पर प्रभाव के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया? हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय ये स्थित है श्रीनगर उत्तराखंड में। श्रीनगर एक स्थान का नाम है उत्तराखंड में। आप ये श्रीनगर जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से कंफ्यूज नहीं होंगे। हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय ये श्रीनगर जो कि उत्तराखंड में है वहाँ पे स्थित है। इसने Aryabhatta research institute of observation observation sciences Nainital के साथ संयुक्त रूप से एरोसाल, वायु गुणवत्ता, जलवायु परिवर्तन और जल संसाधन और आजीविका पर प्रभाव के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया था। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक गस्ती जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस राज्य से वर्तमान राज्यसभा सांसद थे? ये राज्यसभा के सांसद थे कर्नाटका राज्य से और ये बीजेपी से सांसद थे राज्यसभा के लिए। कोविड नाइन्टीन की कारण इनकी मृत्यु हुई और इनकी उम्र बावन वर्ष के थे ये। और ये पहली बार ही अभी राज्यसभा सांसद संसद में पहुँचे थे और इन्होंने जुलाई 2020 में राज्यसभा संसद के रूप में शपथ ली थी। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक द्विपहिया और ई रिक्शा के लिए सब्सिडी योजना की घोषणा की है? ई रिक्शा और इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहनों के लिए सब्सिडी की घोषणा की है गुजरात गवर्नमेंट ने। गुजरात गवर्नमेंट का इलेक्ट्रॉनिक वाहनों और इलेक्ट्रॉनिक ई रिक्शे पर सब्सिडी योजना की घोषणा करने के पीछे एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को उपयोग को बढ़ावा देने का उद्देश्य है। इसी उद्देश्य से गुजरात सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक वाहनों पर और ई रिक्शा पर, इलेक्ट्रॉनिक ई रिक्शा पर सब्सिडी देने की घोषणा की है। अभी ये जो घोषणा की गई है 17 September को की गई और इसमें क्या था कि 17 September को प्रधानमंत्री narendra modi का जन्मदिवस था और गुजरात में पंचशील उपहार योजना एक चलाई गई, पांच योजनाओं को एक साथ लॉन्च किया गया। उसी पांच योजनाओं में से एक योजना ये भी है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक दोपहिया वाहन और ई रिक्शा को सब्सिडी दी जाएगी गुजरात के सरकार द्वारा। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, विजय रूपानी गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं और आचार्य देवव्रत वहाँ के गवर्नर हैं। क्या होती है सब्सिडी? यानी कि जो भी उसकी मूल का कॉस्ट आती है, मतलब रियल कॉस्ट जो होती है उसमें से कुछ पैसे गवर्नमेंट पब्लिक की तरफ से देता है, यही सब्सिडी होता है। तो अगर ढाई लाख रुपए का ई रिक्शा आ रहा है तो उसमें से पचास हज़ार रुपये सरकार देगा जो ई रिक्शा खरीदेगा उसकी तरफ से, और उसे वो ई रिक्शा दो लाख रुपए में ही दिया जाएगा। इसी को सब्सिडी बोलते हैं। एयर पोल्यूशन कम होगा इससे, साथ ही साथ जो निर्भरता है पेट्रोल पे, हालांकि हम पेट्रोल को दूसरे देशों से मंगाते हैं तो पेट्रोल और डीजल पे निर्भरता भी कम होगी और साथ ही साथ एयर पोल्यूशन भी कम होगा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने आई लीड, आई लीड का फुल फॉर्म है इंस्पायरिंग लीड्स नाम से एक सेवा शुरू की है। इंस्पायरिंग लीड से ना, इंस्पायरिंग लीड्स नाम से सेवा शुरू की है केनरा बैंक ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इंस्पायरिंग लीड्स सेवा का प्रमुख उद्देश्य कर जो कस्टमर है, कस्टमर सर्विस को बढ़ाने के लिए, उसके क्षेत्र को विकसित करने के लिए ही केनरा बैंक ने आई लीड सेवा की शुरुआत की है। इसके अंतर्गत internet banking, mobile banking, call centre, SMS सेवा, मिस्ड कॉल सेवा, इन सबों इन सब सेवाओं को और ज़्यादा उत्कृष्ट किया जाएगा, साथ ही साथ और लोगों तक इसकी पहुंच बनाई जाएगी। इसीलिए आई लीड नाम से सेवा शुरू की गई है। केनरा बैंक का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसकी जो टैगलाइन है ये है टुगेदर वी कैन, और टी एन मनोहरन इसके चेयरमैन हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी कंपनियों द्वारा प्रमुख भारतीय राष्ट्रपति, सेना प्रमुख पर डिजिटल निगरानी की रिपोर्ट की जांच के लिए केंद्र सरकार द्वारा गठित विशेषज्ञ समिति का अध्यक्ष कौन है? इंडियन एक्सप्रेस ने कुछ दिनों पहले एक खुलासा किया कि भारत में कार्य कर रही कुछ चीनी फर्मों द्वारा भारत के वीआईपी और महत्वपूर्ण लोगों पर डिजिटल तरीके से निगरानी की जा रही है, जिसमें भारत के राष्ट्रपति, भारत के सेना प्रमुख, ये लोग भी शामिल हैं। इसके बाद जो इंडियन गवर्नमेंट है वो हरकत में आई और उसने एक समि एक समिति बनाई इसे इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट की जांच करने के लिए कि क्या ये सही बात है कि जो इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट है जिसमें ये कहा जा रहा है कि भारत में कुछ चीनी फर्म जो काम कर रही हैं वो भारत के वीआईपी लोगों, भारत के राष्ट्रपति, भारत के सेना प्रमुख भी इन वीआईपी लोगों में सम्मिलित हैं, उन पर डिजिटली नज़र रख रही है। इसी के लिए एक समिति बनाई गई और इस समिति के अध्यक्ष हैं Rajesh Pant. Option A correct हो जाएगा। भारत के भारत का जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद है, इसके प्रमुख तत्कालिक प्रधानमंत्री होते हैं और प्रेजेंट टाइम में हमारे प्रधानमंत्री narendra modi हैं। यही भारत के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के प्रमुख हैं और राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के सचिव अजीत डोभाल हैं। यही राष्ट्रीय सुरक्षा प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार भी अजीत डोभाल ही हैं। और राजेश पंत को केंद्र सरकार ने एक समिति बनाई राजेश पंत के विशेषज्ञ, राजेश पंत के अध्यक्षता में। इस समिति का कार्य ये है कि ये इंडियन एक्सप्रेस द्वारा जो एक रिपोर्ट जारी की थी, गई थी, उसमें कहा गया था कि भारत के कुछ चीनी फर्में भारत के वीआईपी लोगों और इन वीआईपी लोगों में भारत के राष्ट्रपति सेना प्रमुख हैं, उन पर डिजिटल निगरानी रख रही हैं। इस सच, इस खबर की सच्चाई का पता लगाने के लिए ही राजेश पंत के अध्यक्षता में विशेषज्ञ समिति का गठन गठन किया है केंद्र सरकार ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया और इनके इस्तीफा देने के बाद किसे खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और रामविलास पासवान हमारे consumer affair, food and public distribution के मंत्री हैं। रामविलास पासवान ये consumer affair, food and public distribution के मंत्री हैं। नरेंद्र सिंह तोमर हमारे कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं और नरेंद्र सिंह तोमर को ही खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। और खाद्य प्र, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री जो पहले थी ये हरसिमरत कौर बादल थी और इन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठवीं ब्रिक्स संचार मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? ब्रिक्स संचार मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व minister of state for electronics and information technology, state के जो मंत्री हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के संजय धोत्रे ने किया। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखिए, किसी भी मंत्रालय में दो मंत्री होते हैं, एक तो कैबिनेट मिनिस्टर होता है और दूसरा जो होता है वो राज्य मंत्री होता है, स्टेट मिनिस्टर जिसे बोलते हैं। तो ब्रिक्स संचार मंत्रियों की बैठक में भारत के जो भारत का जो संचार मंत्रालय था उसके राज्य मंत्री संजय धोत्रे ने इसका इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया। और भारत के जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं संचार मंत्रालय के, वो हैं रविशंकर प्रसाद। ब्रिक्स ये कुल पांच देशों का समूह है और इसके नाम में ही सारे देश आते हैं। BRICS, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका है। और इस वर्ष के लिए जो 2020 का वर्ष है, ब्रिक्स देशों का अध्यक्ष देश रशिया है। और अगला वर्ष यानी कि जो 2021 का होगा वो उस उस समय भारत होगा ब्रिक्स देशों का अध्यक्ष देश। प्रत्येक वर्ष ब्रिक्स देश के अध्यक्ष देश अल्टरनेट तौर पर चेंज होते रहते हैं। तो इस वर्ष रसिया है, अगले वर्ष इंडिया होगा, फिर उसके अगले वर्ष चाइना होगा। और जो जी ट्वेंटी यानी जो 20 देशों का एक समूह है उसमें इस वर्ष सऊदी अरब है उसका अध्यक्ष देश, अगले वर्ष इटली होगा जी ट्वेंटी का अध्यक्ष देश, और फिर उसके अगले वर्ष भारत होगा जी ट्वेंटी का भी अध्यक्ष देश। और संजय धोत्रे स्टेट मिनिस्टर हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, साथ ही साथ संजय धोत्रे ही स्टेट मिनिस्टर हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के भी। और एजुकेशन मिनिस्ट्री के जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो हैं रमेश पोखरियाल निशंक। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020 के दूसरे संस्करण में किस शहर को शीर्ष स्थान दिया गया? इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट ये स्थित है लॉजेन स्विट्ज़रलैंड में, और ये पिछले वर्ष यानी कि 2019 से एक इंडेक्स जारी करता है, एक सूची जारी करता है जिसमें कि ये स्मार्ट सिटी इंडेक्स के नाम से इसको जारी करता है। जो शहर हैं उसमें कितनी स्मार्ट सिटी जो शहर हैं उन्हीं के लिए ये इंडेक्स होता है। और इस वर्ष जिस शहर ने इस सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है वो है सिंगापुर। देखो सिंगापुर खुद में तो एक देश का नाम है, और लेकिन अगर हम ऑफिशियल तरीके से बात करें तो सिंगापुर का क्या नाम है, ये पूरा नाम है सिंगापुर का रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर। और रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर की राजधानी क्या है? रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर है। और यही शहर जो सिंगापुर है, रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर, ये इसी शहर ने इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी स्मार्ट सिटी इंडेक्स में इस वर्ष शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और हेलसिंकी, ये फिनलैंड की राजधानी है, हेलसिंकी ने इस सूची में दूसरा स्थान प्राप्त किया है, जबकि ज्यूरिक, ज्यूरिक स्विट्ज़रलैंड का एक शहर का नाम है और इसने इस सूची में तीसरा स्थान प्राप्त किया। यानी टॉप थ्री में दो शहर सिंगा रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर के हैं, एक सिंगापुर रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर की कैपिटल और दूसरा ज्यूरिक जो कि रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर का एक शहर है, पहले और तीसरे स्थान पे है, जबकि हेलसिंकी जो कि फिनलैंड की राजधानी है वो इस सूची में दूसरे स्थान पे है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत टॉप हंड्रेड में भारत के कुल चार शहर हैं। हैदराबाद को इस सूची में एट्टी फिफ्थ रैंक दी गई है और छियासवीं रैंक है नई दिल्ली की, और तिरानबे रैंक है इस सूची में मुंबई की, मुंबई का, और पंचानबे रैंक है इस सूची में बेंगलुरु का।
अगर हम ये बात करें कि कौन से शहर ने इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी इंडेक्स में भारत के किस शहर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया, भारत के किस शहर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया, तो हैदराबाद। लेकिन हैदराबाद की अगर हम ओवरऑल रैंकिंग की बात करेंगे तो ये एटी फिफ्थ यानी पचासवीं रैंक है हैदराबाद की। और किस शहर ने, भारत का कौन सा शहर है जिसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी स्मार्ट सिटी इंडेक्स में, तो हैदराबाद आंसर होगा। लेकिन अगर सिर्फ ये क्वेश्चन आता है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी स्मार्ट सिटी इंडेक्स में किस शहर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया, तो रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर ने इसमें शीर्ष स्थान प्राप्त किया। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मैं भारत के शहरों की रैंकिंग को एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। हैदराबाद एट्टी फिफ्थ रैंक के साथ पहले स्थान में है भारत के लिए। नई दिल्ली छियासीवां स्थान है ओवरऑल, लेकिन दूसरा स्थान है भारत के लिए। और मुंबई पूरे विश्व में नाइन्टी थर्ड रैंक पे तिरानवेवें स्थान पे है, लेकिन भारत में इसकी, इसका रैंक तीसरा है। बेंगलुरु पूरे वर्ल्ड में पंचानबे स्थान पे है इस सूची में, लेकिन भारत में बेंगलुरु की रैंक चौथी है। ये टॉप हंड्रेड सिटी हैं। टॉप हंड्रेड सिटी में भारत के चार, चार शहर हैं जिन्होंने अपना स्थान बनाया है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी स्मार्ट सिटी इंडेक्स में। और institute for management and development ये लॉजेन स्विट्ज़रलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है।